और क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है ये है आप लोग और आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नर जनन तंत्र, ठीक है। पढ़ने वाले क्या समझने वाले हैं, ठीक है। और है मादा जनन तंत्र, ठीक है। Male reproductive system, female reproductive system की बहुत ढेर सारे वीडियोस मतलब आपको ठीक ठाक समझा दिया गया है अपने इसी चैनल Bioaman Point पर, ठीक है। तो यदि आपको वीडियो ढूंढना है तो आप लिखेंगे male reproductive system यूट्यूब के सर्च बॉक्स में, फिर लिखेंगे Bioaman. तो इससे क्या होगा, आपको वीडियो सर्च बॉक्स पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। नहीं तो आप वीडियो ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाओगे, नहीं मिलेगा। चित्र के माध्यम से दिखाऊंगा बिल्कुल फोर डी, कसम से कह रहा हूँ यार, अगर समझ में ना आए ना छोड़ के चले जाना, लास्ट में बोल देना भैया तुम समझा नहीं पाए, मज़ा नहीं आया, ठीक है। मेल मतलब क्या होता है भैया, नर, ठीक है। जितने भी यहाँ पर मेल बैठे हुए हैं उनका जनन तंत्र है, ठीक है। जैसे हमारे बॉडी के अंग होते हैं, जैसे हमारा हैंड होता है, ठीक है, हमारे लंग्स होते हैं, हमारा लीवर होता है, हमारा ब्रेन होता है, ठीक है, हमारा माउथ होता है, उसी तरह ये एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है। तो इनको पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा आपको वो नहीं चाहिए, टैबो नहीं होना चाहिए, ठीक है, कि ए, बहुत मतलब कैसा सब्जेक्ट है, क्या है, कैसे पढ़ें, कुछ नहीं है ना, कुछ नहीं, बिल्कुल सिंपल से। सबसे पहले मैं एक सिंपल चित्र बना देता हूँ जिसको समझने में आसानी होगी, ठीक है। ये देखो, ये और ये है ना, फिर ये आगे अपना जुड़ा उड़ा रहता जो भी है ना, बस ये देखो। तो इसमें हमें क्या दिख, दिखता है, मेल रिप्रोडक्टिव, ये male reproductive system है। हमें इसमें देखने को मिलता है ये दोनों दोनों कुछ गोला की आकृति के होते हैं। कितने होते हैं ये ये होते हैं सर दो। बताइए संख्या में कितने होते हैं, तो संख्या में होते हैं दो। तो इनकी जो तार वार होंगी वो भी दो ही होंगी, है ना, बाकी और तो सब एक ही है, है ना। ये देखो, तो इन्हीं जो गोला होते हैं ना, इनको बोलते हैं सर टेस्टिकल्स, टेस्टिकल्स, है ना, वृषण इन्हीं को बोलते हैं, टेस्टिस इन्हीं को बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कहीं पर भी टेस्टिस यदि दिख रहा हो तो आप लोग मुझे बताइए। ये देखिए, ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, यहाँ पे आपको ये देखिए टेस्टिकल्स दिख रहा है, टेस्टिस दिख रहा है। तो ये जो होता है, ठीक है, ये देखिए गोला गोला, इसको बोलते हैं टेस्टिस। क्या बोलते हैं, टेस्टिस, यानी कि टेस्टिकल। अब आप लोग एक चीज़ और देखे होंगे, क्या देखे होंगे कि ये देखिए एक इसके ऊपर कवर होती है ना, सिकुड़ी सिकुड़ी टाइप की कवर। इस कवर को क्या बोलते हैं, तो इस कवर को सर बोलते हैं वृषण के आगे जोड़ दो कोष, ठीक है। तो इस कवर को बोलते हैं सर वृषण कोष। क्या बोलते हैं, वृषण कोष। हिंदी में क्या बोल, इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको, इंग्लिश में बोलेंगे स्क्रूटम, याद रखना।
स्क्रूटम कितना पाया गया, वृषण कोश कितना पाया गया, एक पाया गया। इसके अंदर कितने टेस्टिस हैं, कितने टेस्टिकल हैं, तो दो टेस्टिकल है, याद रखियो, ठीक है। टेस्टिकल के बाद आगे बढ़ते ये देखो स्क्रूटम यहाँ पर लिखा हुआ है, स्क्रूटम। आगे बढ़ते हैं, टेस्टिकल्स के, इस टेस्टिस के अंदर क्या होते हैं, तो स्पर्म बनते हैं। स्पर्म क्या होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं शुक्राणु, ठीक है। स्पर्म संरचना देख लो भैया कैसी होती है, ये बायोलॉजी है भाई, मज़े मज़े लेकर के पढ़ो, ठीक है। और इस विषय पर मैं ज़्यादा मज़े नहीं ले सकता, नहीं तो भाई तुम लोग बात का बतंगड़ बना दोगे, मेरी मेरा दुकान चौपट करवा दोगे, है ना। आप लोग आप लोगों को तो आनंद आ जाता है, लेकिन बाद में गंदे गंदे कमेंट आते हैं तो मुझे ही झेलने पड़ते हैं, फिर मैं बहुत उदास हो जाता हूँ कि बताओ आप लोगों के आनंद के लिए मैंने क्या बोल दिया, कमेंट क्या आ रहा है, बच्चे समझ नहीं पाए, ठीक है कोई बात नहीं, इसलिए बोलो ही मत। ये होता है सर, जब ये स्पर्म इसके अंदर बन गए तो उनको कहीं पे रखा जाएगा ना, जैसे खाना बन गया, तुम्हारी रोटी बन गई तो रोटी कहाँ रखते हो, रोटी डिब्बा में ना, बताओ, और तो कहीं रख नहीं देते हो कि रोटी बन गई उनको रखा है बाथरूम में। <laughs> बताओ उनको बाथरूम में रखा है, और उधर से मम्मी देखी उठाई झाड़ू, ले झाड़ू ले झाड़ू ले झाड़ू, बजा डाली है। ऐसा तो रोटी बनी रोटी के डिब्बा में। तो भैया जब वृषण बनता है तो वृषण को स्टोर किया जाता है एपिडिडाइमिस में। किसमें? एपिडिडाइमिस, याद रखियो एपिडिडाइमिस हिंदी से बोलते हैं अधिवृषण। बताइए जितने लोग मेरे लेक्चर देखे होंगे उनको ये सब नाम वाम सब सुने सुने लग रहे होंगे, ठीक है। तो वृषण कितने एपिडिडाइमिस कितना पाया गया? दो, क्योंकि एक टेस्टिस के अंदर एक एपिडिडाइमिस ये और दूसरा टेस्टिस के अंदर ये, है ना, क्योंकि दो ही, दोनों में ही स्टोर रहेगा ना। एपिडिडाइमिस के बाद सर हम आगे बढ़ते हैं तो हमें देखने को मिलता है यूरेथ्रा। यूरेथ्रा क्या होता है? ये होता है, यूरेथ्रा को बोलते हैं मूत्र मार्ग, है ना, मूत्र मार्ग। लेकिन अभी हम लोग भटक गए, मूत्र मार्ग नहीं देखना। एपिडिडाइमिस से हम लोग देखते हैं एक नली जाती है, ये देखिए, ये जो एपिडिडाइमिस से आगे की तरफ नली निकलती है, ठीक है, उस नली, वो देखिए ये नली ये आगे गई, आगे गई, आगे गई, ये गई, तो इस नली को बोलते हैं सर वास डिफरेंस। क्या बोलते हैं? वास डिफरेंस, ठीक है, शुक्र नलिका इसको बोलते हैं, वास डिफरेंस। और वास डिफरेंस आगे जाकर के कहाँ निकलती है? तो देखो वास डिफरेंस ये देखो आगे बढ़ी, आगे बढ़ी, आगे बढ़ी, कहाँ मिली? ये मिली। इसके बाद में देखो कुछ हरा हरा करके दिख रहा है, तो ये हरा हरा क्या है? तो ये एक प्रकार की ग्लैंड है, ठीक है, एसेसरी ग्लैंड होती हैं। तो इस ग्लैंड को बोलते हैं सेमाइनल वेसाइकल, ठीक है, या सेमाइनल वेसिकल, ठीक है, शुक्राशय इसको बोलते हैं। क्या है सर? ग्लैंड देखने को मिली जिसको बोलते हैं सेमा, सेमाइनल वेसाइकल। ये जो वास डिफरेंस है इसी रास्ते से सेमाइनल वेसाइकल मिलता है। फिर उसके थोड़ा सा और आगे बढ़ता है तो आपको मिल जाता है प्रोस्टेट ग्लैंड। कौन सा ग्लैंड सर? प्रोस्टेट ग्लैंड। इसको बहुत आप लोगों ने पढ़ा होगा, बताइए।
प्रोस्टेट कैंसर तो आप लोगों ने बहुत सुना होगा, अधिकतर ये बूढ़े लोगों के अंदर देखने को मिलता है। प्रोस्टेट ग्लैंड के जस्ट नीचे सर इसी जगह पर बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड देखने को मिलेगा, भी आगे इमेज में मिलेगा। इसके बाद फिर ये नलिका जाती है, सीधे बाहर निकल जाती है। तो सर ये जो नलिका बाहर निकलती है ना, इसी को बोलते हैं यूरेथ्रा, मूत्र मार्ग। और यूरेथ्रा से क्या होता है, मूत्र भी बाहर निकलता है और वीर्य यानी कि सीमेन भी बाहर निकलता है, ये याद रखियो, ठीक है। क्या क्या, तो मूत्र भी बाहर निकलता है, सीमेन भी बाहर निकलता है। मुझे उम्मीद है आप इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अब यहाँ से कुछ और चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। Male reproductive system, सबसे पहले मैंने आपको यूरिनरी ब्लेडर के बारे में नहीं बताया। भाई देखो किडनी होती है, क्या होती है किडनी? किडनी कितनी होती है, तो आपने बोला दो, एक होती है ए, एक होती है बी, है ना। तो सर एक किडनी से क्या यूरिन निकलता है, तो एक किडनी की जो वायर होती है वो यहाँ पे टिकी होती है, और वो वायर कहाँ खुलती है, तो वो खुलती है यूरिनरी ब्लेडर में, ठीक है। और बी किडनी की भी वायर एक रहती है, है ना, जैसे आपका पानी वाला पाइप, इसी तरह। तो यहाँ पे क्या होता है, यूरिनरी ब्लेडर में भैया जो मूत्र होता है वो संचित कर लिया जाता है, मूत्र को स्टोर कर लिया जाता है, ठीक है। तो चलो नीचे से देखते हैं इस इमेज को थोड़ा सा छोटा करके, आनंद लेकर के, है ना, आनंद की अनुभूति हो रही है ना हो तो बता देना। सबसे पहले इधर से चलते हैं भाई, इधर ही से शुरू करते हैं, है ना। जिन जो जो हो जाएंगे उनमें हम गोला कर देंगे। सबसे पहले हमको हमको पता चला कि इसके अंदर टेस्टिस होते हैं। क्या होते हैं सर? टेस्टिस। टेस्टिस कितने पाए जाते हैं संख्या में? दो, ठीक है। टेस्टिस को हिंदी में क्या बोलते हैं सर? वृषण। वृषण के बाहर वृषण कोश तो हमने देख ही लिया, अब इसको हम खोल के निकाल दिए, ठीक है। टेस्टिस के बाद हम देखते हैं जहां पर स्टोर होता है उसको बोलते हैं एपिडिडाइमिस। ये देखिए, एक एपिडिडाइमिस आपको ये दिख रहा है, एक एपिडिडाइमिस ये दिख रहा है। तो अगर पूछूं एपिडिडाइमिस की संख्या कितनी है तो आपने बोला दो। एपिडिडाइमिस को हिंदी इंग्लिश हिंदी में क्या बोलते हैं, तो हिंदी में बोलते हैं उसको अधिवृषण, ठीक है। पूरा क्लियर होगा। ये तो अभी नर जनन तंत्र है, ठीक है, अभी मादा भी पढ़ेंगे इसी में। फिर देखो एपिडिडाइमिस से एक वायर जाती, ये वायर जा रहा है, ये देखो तीर को देखो अच्छे तरीके से, ठीक है, ये वायर आगे जा रही है सर, इसी वायर को बोलते हैं वास डिफरेंस, याद रखो क्या बोलते हैं, इसी वायर को सर बोलते हैं वास डिफरेंस। फिर देखो ये वास डिफरेंस की वायर देखो आगे जा रही, आगे जा रही, आगे जा रही, ये एक नलिका में खुल रही, ये नली है, और ये दो वास डिफरेंस कितनी है, दो हैं, ठीक है। फिर ये जो ये जहाँ पे जुड़ जा रहा है इसको बोलते हैं वास डिफरेंस एम्पोल, ठीक, क्या बोलते हैं, वास डिफरेंस एम्पियोल करके इसको बोलते हैं।
अभी मैंने आपको बताया सेमाइनल वेसाइकल के बारे में। फिर देखो ये नली उधर से आई, ये भी इधर से आई, तो यहाँ पर ये देखिए सर क्या पाया गया, सेमाइनल वेसाइकल पाया गया सर। बताइए क्या पाया गया सर, सेमाइनल वेसाइकल। तो सेमाइनल वेसाइकल कितना पाया गया, दो, एक इधर भी पाया गया और एक इधर भी। सेमाइनल वेसाइकल कितना, दो, ठीक है। वास डिफरेंस एम्पियोल कितना, वो भी दो। अब आगे बढ़ो, आगे बढ़ोगे तो प्रोस्टेट ग्लैंड देखने को मिलेगी आपको। ये देखिए जस्ट सेमाइनल वेसाइकल से नीचे, और इधर ही वायर होती है, मतलब पाइप होता है, उसी पाइप से अब वीर्य आएगा और उसी पाइप से अब मूत्र यानी कि यूरिन वर्ड सुने होगे, यूरिन, ठीक है, यूरिन आएगा, है ना। अब देखें, अब प्रोस्टेट ग्रंथि, प्रोस्टेट आप लोग बहुत सुने होंगे। मैं जब हॉस्पिटल पे वर्क करता था तो वहाँ पे मैं प्रोस्टेट कैंसर के पेशेंट है ना, यानी कि मरीज बहुत देखता था, है ना, बहुत आते थे। तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड हो गई। प्रोस्टेट ग्लैंड से जस्ट नीचे आप ये देखो छोटी छोटी दो ठो ग्रंथि होती हैं, ये होती है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। अब अभी कोई पूछ लेगा कि भैया इस ग्रंथि का काम क्या होता है, तो देखो जो सीमेन होता है, क्या होता है सीमेन, वीर्य जिसको बोलते हैं, तो हम लोग देखते हैं वीर्य में बहुत ढेर सारा पदार्थ होता है, ठीक है। कुछ सेमाइनल वेसाइकल का फ्लूइड होता है, कुछ प्रोस्टेट ग्लैंड का फ्लूइड होता है जो बना करके डाल देती हैं, ठीक है। बहुत ढेर सारा उसमें हम लोग फ्लूइड देखते हैं, और फ्लूइड के साथ साथ उसमें स्पर्म भी रहता है, तो स्पर्म उसमें कम रहता है लेकिन फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा होती है। अब फ्लूइड और स्पर्म मिला करके हम बोलते हैं ये क्या है, तो ये है सीमेन वीर्य, ठीक है। अकेले अगर शुक्राणु को कहीं देख लेंगे तो बोल देंगे भैया ये शुक्राणु है, स्पर्म है, इसको सीमेन नहीं बोल सकते, ठीक है। तो ये सभी जो ग्रंथियां हैं ये अपना अपना स्राव मिला देती हैं जिससे वो फ्लूइड बन जाता है, ठीक है। फिर ये नली देखो आगे की तरफ बढ़ी, आगे की तरफ बढ़ी तो यहाँ पे हमको ये क्या, ये क्या देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है यूरेथ्रा। ये जो नली होती देखने को मिली यूरेथ्रा। और यूरेथ्रा के आगे का जो पॉइंट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पेनिस, ठीक है, क्या होते हैं, पेनिस। पेनिस के जो आगे का पॉइंट होता है उसको बोलते हैं ग्लांस पेनिस। इसके ऊपर एक स्किन चढ़ी होती है जिस स्किन को बोलते हैं फोर स्किन, है ना, फोर स्किन। यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे ये देखने को मिलता है एरेक्टाइल टिश्यू ऑफ पेनिस, ठीक है। क्या देखने को मिलता है, एरेक्टाइल टिश्यू देखने को मिलता है। एरेक्टाइल टिश्यू बोले तो यहाँ पर बहुत ढेर सारी ब्लड की सप्लाई होती, बहुत मतलब मजबूत कठोर टिश्यू हो जाता है ये, ठीक है। तो उसको बोलते हैं एरेक्टाइल टिश्यू ऑफ पेनिस, इसको बोलते हैं एरेक्टाइल टिश्यू यहाँ पर पाए जाते हैं। ये देखिए किसके पास, पेनिस के पास। क्लियर है। अब एक बार चित्र को देख लीजिए अच्छे से, मुझे उम्मीद है सारे डाउट आपके क्लियर हो रहे होंगे। फिर इस इमेज को देखिए, बोलोगे आज इतने इमेज का है, इतने इमेज दिखा दूंगा तो कभी जीवन में भूल नहीं पाओगे। ये देखो ब्लेडर, ये भैया नली कहाँ से आ रही दोनों, तो ये नली अब बोल दिए तुमने तुरंत कि भैया ये जो किडनी है ना हमारी, वहीं से ये नली आ रही है।
देखो आप, ये टेस्टिस हैं, ठीक है, ये देखो टेस्टिस, टेस्टिस से क्या बन रहा है आपका, ये है स्क्रूटम, ठीक है, टेस्टिस से बना वृषण शुक्राणु, ये देखो इससे शुक्राणु बन रहा है। शुक्राणु कहाँ स्टोर हो रहा है, एपिडिडाइमिस में। एपिडिडाइमिस पे नली आगे बढ़ रही है, वास डिफरेंशिया, वास डिफरेंशिया ये नली देखो, है ना, यानी कि जहाँ से मूत्र आ रहा था ब्लेडर के अंदर, उस नली के अंदर ये नहीं जुटी, उसके बाहर से चली गई आगे, आगे बढ़ी तो हमको देखने को मिला सेमाइनल वेसाइकल। सेमाइनल वेसाइकल के बाद ये नली फिर आगे आई, ये देखो ये आगे आई, फिर देखने को मिला सर प्रोस्टेट ग्लैंड। बताओ देख रहे हो कि नहीं, जो ऊपर किडनी से नली आ रही है उसको बोलते हैं यूरेटर, है ना, क्या बोलते हैं, यूरेटर। यूरेटर के बाद ये यहाँ पे प्रोस्टेट ग्लैंड देखने को मिल गया, ठीक है। अब सर ये प्रोस्टेट ग्लैंड देखो जस्ट आगे बढ़ेगी तो हमको क्या देखने को मिलेगा, ये हमको पेनिस देखने को मिलेगा, ठीक है, शिश्न बोलते हैं इसको हिंदी में, ठीक है, हिंदी में शिश्न बोलते हैं। अब इसको, इसके अंदर इरेक्टाइल टिश्यू होते हैं, पहले देखते हो बिल्कुल ढीला रहता है, बिल्कुल मतलब मुलायम रहता है, नरम नरम रहता है, लेकिन जब अचानक से ये क्या होता है, अचानक मतलब धीरे धीरे से जब सेक्सुअल फीलिंग्स इंक्रीज होती हैं, आगे बढ़ती हैं, तो भैया ये कठोर होता जाता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इरेक्टाइल टिश्यू पाए जाते हैं, यहाँ पर ब्लड की हाई ब्लड सप्लाई होती है, ये समझ लो हाई ब्लड सप्लाई इसके अंदर। इसके अंदर एक स्पेशल टिश्यू पाया जाता है जिसको इरेक्टाइल टिश्यू बोलते हैं। और जो ये नली आगे आ रही है, अब ये नली मिक्स हो गई, अब इसके अंदर से सीमेन भी आएगा, सीमेन बोले तो वीर्य भी आएगा, और, और क्या, और यूरिन भी आएगा, है ना, मूत्र भी आएगा। तो ये नली होती है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा आगे बढ़ के निकल जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, यहाँ तक क्लियर है बताइए, मुझे उम्मीद है यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ओ सर, ओ सर, है ना, यानी कि अब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो था वो आपका क्लियर हो गया। अब यहाँ पर आपको देखना है फीमेल, है ना, मादा जनन तंत्र। आप लोगों ने बहुत पढ़ा है मादा जनन तंत्र के बारे में, मेरे सभी वीडियोस को आप देख लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा। Female Reproductive system लिख देना, फिर लिख देना Bioaman, ठीक है। जो टॉपिक आपको नहीं आ रहे हो टॉपिक सर्च करो, लिख दो Bioaman, अगर ना मिले वीडियो मार देना गोली मुझे <laughs> है ना भैया, हाथ ऊपर करके बैठ जाऊंगा, जो करना हो कर लेना मेरा, ठीक है, माफ़ी मांग लूँगा तुमसे, ठीक है। देखें मादा जनन तंत्र क्या होता है। मादा जनन तंत्र में जो भैया ऊपरी भाग हमें दिखता है, ठीक है, मादा जनन तंत्र के देखो कई भाग होते हैं, ठीक है। जो ऊपरी भाग होता है एक्सटर्नल जेनेटाइला उसको बोलते हैं। उसके अंदर क्या देखने को मिलता है, उसके अंदर हमको मोन्स प्यूबिक देखने को मिलता है, प्यूबिक हेयर देखने को मिलता है, क्लाइटोरिस, है ना, और लेबिया मेजोरा, लेबिया माइनोरा। लेकिन हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा अंदर जा कर के देख रहे हैं, ठीक है, थोड़ा सा अंदर इंटर करेंगे तो हमको देखने को मिलेगा वेजाइना। क्या देखने को मिलेगा? वेजाइना, जिसको हिंदी में बोलते हैं योनि, सकरा भाग होता है ये, क्या बोलते हैं सर इसको? वेजाइना। वेजाइना के साथ थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो हमको देखने को मिलेगा सर्विक्स, ठीक है। और इसके अंदर देखिए जो नली होती है ना, इस नली, इस नली को बोलते हैं सर्वाइकल कैनाल नली। इसी रास्ते पे क्या होता है, इसी रास्ते पर स्पर्म को छोड़ा जाता है। फिर स्पर्म कहाँ जाता है? जाता है यूट्रस के अंदर। यूट्रस को क्या बोलते हैं सर? यूट्रस को बोलते हैं गर्भाशय, ठीक है। ये इतना कलर्ड नहीं होता, याद रखियो, हल्का पिंक कलर का होता है, इसमें बहुत कलर्ड हो गया ये, है ना, कि समझ लो इतना रंग बिरंगा होता है, तो ठीक है। तो यूट्रस के अंदर यूट्रस होता है, यूट्रस की तीन लेयर होती हैं, ठीक है। बाहरी वाली को बोलते हैं पेरीमेट्रियम, क्या बोलते हैं? पेरीमेट्रियम। फिर बोलते हैं अंदर वाली को मायोमेट्रियम, लिख लेना मायो ये वाली को। और सबसे जो अंदर होती है ये वाली, इसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम। क्या बोलते हैं? तो बोलते हैं एंडोमेट्रियम, ठीक है। फिर गर्भाशय के आगे बढ़ते हैं, फिर सकरी दीवालें दो तो हमको देखने को मिलती है, एक लेफ्ट साइड चली जाती हैं, एक राइट साइड चली जाती हैं। फिर आगे यहाँ पे हमको कुछ ऐसा ही स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, ये वाला स्ट्रक्चर, ठीक है, एक हल्का पतला नली नली देखने को मिलता है। सर ये जो नली होती है इसी को बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब, इसी को बोलते हैं फैलोपियन नलिका, ठीक है। क्या देखने को मिलते हैं सर? इसी को सर बोलते हैं फैलोपियन नलिका, फैलोपियन ट्यूब। तो यूट्रस कितना है, गर्भाशय कितना है, तो आपने बोला एक है भैया। फैलोपियन नलिका कितनी है, तो आपने बोला दो है भैया। बताइए सर्विक्स कितना है, एक है। वेजाइना कितना है, एक है, यानी कि फैलोपियन ट्यूब कितनी है, दो है। फिर फैलोपियन ट्यूब के आगे ये देखिए कुछ हल्का सा उंगली समान संरचना है, इसको हिंदी में बोलते हैं झालर, इंग्लिश में बोलते हैं फिम्ब्री, ठीक है। उंगली समान संरचना जिस चीज़ से जुड़ी होती है ये, ठीक है सर, इसको बोलते हैं ओवरी, इसी को बोलते हैं सर अंडाशय, ठीक है। तो सर गर्भाशय और अंडाशय क्लियर रखिएगा, इसमें ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए कि कौन नर के अंदर पाया जा रहा है और कौन मादा के अंदर, ये आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर नहीं होगी तो फिर आप समझ रहे हैं, फिर ये प्रॉब्लम, फिर ये दिक्कत आपको होगी, फिर आप मुझे मत कहना भैया मैं भूल गया, ठीक है, क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी तो सादा दे देगा, सादा बोले तो इनको मिटा देगा, इनको सबको मिटा देगा, बोलेगा चलो नामकरण करो, ठीक है। ये देखो ऐसे मिटाएगा, ऐसे मतलब वो सफ़ेद ही रहेगा, बोलेगा चलो एक नंबर को क्या बोलते हैं, दो को क्या बोलते हैं बताओ, तीन को क्या बोलते हैं, चार को क्या बोलते हैं, पाँच को क्या बोलते हैं, बताओ, नामकरण ही कर दो, ठीक है। चलो आगे चलते रहो, चलते रहो, आगे की तरफ तुम चलते रहो। ये देखो हमको देखने को मिला वेजाइना, है ना। ये देखो वेजाइना देखने को मिला, वेजाइना के आगे सर सर्विक्स देखने को मिला, सर्विक्स के बाद यूट्रस देखने को मिला, गर्भाशय। यूट्रस की तीन लेयर, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, एंडोमेट्रियम। ये देखिए अंदर वाली लेयर को बोलते हैं एंडोमेट्रियम, ठीक है, बीच वाली को बोलते हैं मायोमेट्रियम, ठीक है, और सर इस बाहर वाली लेयर को जो बोलते हैं उसको बोलते हैं पेरीमेट्रियम। लिख दूं उसको भी, है ना, पेरीमेट्रियम, ठीक है। फिर इसके अंदर आप जाएंगे तो आपको यूटेराइन कैविटी देखने को मिलेगी। जो बचुआ होता है ना, जो युग्मनज होता है, जाइगोट, जाइगोट बनता है क्या, मोरुला। समझो जाइगोट बड़ा होकर मोरुला बनता है। जैसे बच्चा बड़ा होकर के क्या बनता है, क्या बनता है, नालायक, बदतमीज, है ना, गधा, पागल, कुत्ता अपने घर वालों के लिए, है ना। तो इसी तरह जाइगोट बड़ा होकर के, मजाक कर रहा था, जाइगोट बड़ा होकर के सर मोरुला बनता है। सर मोरुला बड़ा होकर के ब्लास्टुला बनता है। तो सर ये ब्लास्टुला जो होता है ये कहाँ पर आता है, तो ये यूटेराइन कैविटी के अंदर आता है। यूटेराइन कैविटी में एंडोमेट्रियम की जो दीवार होती है उसी से चिपक जाता है, उसी से चिपक जा करके प्लेसेंटा अपरा का निर्माण करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो दो संरचना बिल्कुल क्लियर्ड दिख रही हैं आपको, ठीक है। ये जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है इसके ऊपर कुछ आपको ये ऐसी संरचना देखने को मिलेगी, कुछ उभरी हुई संरचना, ये कुछ उभरी हुई संरचना। सर इसको संरचना को बोलते हैं फंडस। क्या बोलते हैं, फंडस, ये याद रखिएगा, ठीक है, फंडस। फिर फंडस के जस्ट नीचे अगर हम यूट्रस गर्भाशय की तरफ से लेफ्ट और राइट साइड मुड़ेंगे तो हमको दो फैलोपियन ट्यूब देखने को मिलेगी और उसके बाद ये देखिए अंदर ओवरी देखने को मिलेगी, अंडाशय। इसी ओवरी से सर ओवम यानी कि अंडाणु उत्सर्जित किया जाता है। बोलोगे भैया दो ओवरी हैं, किससे कौन सा अंडाणु होता है? तो भैया जो अंडाणु निकलता है उसकी क्रिया होती है अट्ठाईस दिन की, है ना, जिस इस क्रिया को बोलते हैं एमसी, मेंस्ट्रुअल साइकिल, माहवारी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? माहवारी, है ना, मासिक चक्र बोलते हैं, रजोधर्म बोलते हैं, इसको कई नाम से जानते हैं, ठीक है, मासिक चक्र। तो अट्ठाईस दिन का होता है। तो अगर एक अट्ठाईस दिन में ये वाली ओवरी निकाली है अपना ओवम, तो दूसरे में ये निकालेगी एग। क्या निकालेगी? ओवम। और अगर पूछे कि ओवम स्पर्म से मिलेगा कहाँ, भैया देखो वेजाइना की सतह से जब सेक्सुअल एक्टिविटीज हुई तो स्पर्म को छोड़ा गया। अब स्पर्म हमको कहाँ मिलेगा बताइए, निषेचन की क्रिया कहाँ होगी? तो सर वो इस जगह पर होगी, इस जगह पर, यहाँ पर, यहाँ पर तीन तरफ से स्पर्म भागेंगे, एक ऊपर, एक लेफ्ट, एक राइट, ठीक है। अब फर्क ये पड़ता है कि इधर से ओवम आ रहा है, दो तरफ के स्पर्म खराब हो जाएंगे और एक तरफ के स्पर्म जो है अंडाणु से, यानी कि ओवरी के अंदर जो अंडाणु है सर उससे क्या करेंगे, फ्यूज़ कर लेंगे, ठीक है, निषेचन की क्रिया कर लेंगे। और निषेचन की क्रिया करके क्या बना लेंगे, तो वो बना लेंगे युग्मनज।
वो बना लेंगे सर, जाइगोट बना लेंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ पर है, क्लियर है। मुझे उम्मीद है ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी और आपको सारा कुछ क्लियर हो गया होगा, ठीक है सर। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे कुछ देखने का प्रयास करते हैं। फिर देखिए यहाँ पे क्या देखने को मिला, ये देखिए फिम्ब्री देखने को मिल गई, झालर जिसको बोलते हैं, ओवरी देखने को मिल गया, ओवरी आपकी दो पाई जाती है, नंबर दो नंबर एक, ठीक है। फिर ये जो बाहर का यहाँ पर ये जो अंदर का भाग दिख रहा है इसको बोलते हैं यूटेरस। यूटेरस की जो अंदर की दीवार होगी सर उसको एंडोमेट्रियम बोलते हैं। एक सर्विक्स देखने को मिला, एक वेजाइना, और हमको दो फैलोपियन ट्यूब देखने को मिला। सर फैलोपियन ट्यूब को ओविडक्ट भी बोलते हैं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, महत्वपूर्ण है कि फैलोपियन जो ट्यूब होती है, एफटी जो होती है, जिसके अंदर निषेचन की क्रिया होती है। निषेचन की क्रिया किसे बोलते हैं कि नर और मादा, ठीक है, के जो युग्म जाइगवो हैं, गैमीट हैं, वो आपस में मिलने की क्रिया को बोलते हैं निषेचन, ठीक है। तो निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है, तो वो होती है ओविडक्ट पर, फैलोपियन ट्यूब पर। अब आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगर आगे नहीं होगा तो मैं इसमें बता दूंगा, लेकिन इसमें तो नहीं है, नहीं है, चलिए इसी में बता देता हूँ। देखिए ये जो फैलोपियन ट्यूब हमको देखने को मिले, इस फैलोपियन ट्यूब के तीन भाग होते हैं। चलिए हमने इसको बीच से काटा, ये हमको एक भाग देखने को मिला, फिर हमने इसको बीच से काटा, ये दूसरा भाग और ये तीसरा भाग, ठीक है। चलिए इन तीनों भाग को देखते क्या क्या होता है। सर जो फिम्ब्री की तरफ भाग होता है सर उसको बोलते हैं इनफंडाबुलम, इनफंडाबुलम। इनफंडाबुलम से के आगे बढ़ेंगे तो उस भाग को बोलेंगे एम्पुला, ठीक है। एम्पुला के आगे बढ़ेंगे तो बोलेंगे इस्थमस, ठीक है। तो सर अगर आपसे कोई पूछ ले कि भैया बताओ कि शुक्राणु और अंडाणु किस जगह पर मिलता है, तो सर शुक्राणु और अंडाणु एक ऐसी जगह पर मिलता है जिस जगह पर बोलते हैं एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन। यहाँ पर लिख दूं, वो जो जिस जगह पर मिलता है, जो उन जगह पर मिलता है तो उसको बोलेंगे एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं sir? Ampullary isthmus junction. Clear है? मुझे उम्मीद है सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बहुत एक अच्छा डायग्राम मेरे हिसाब से है और मुझे ये बहुत प्यारा लग रहा है। ये आपकी एक फीमेल है, ठीक है, फीमेल।
हमको यूटेराइन ट्यूब देखने को मिली। सर यूटेराइन ट्यूब कंफ्यूज हो गए होगे भाई, यूटेराइन ट्यूब कौन सी है? यूटेराइन ट्यूब जिसको हम लोग बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब। यूट्रस देखने को मिला, ओवरी देखने को मिली। ओवरी के बाद हमको सर्विक्स और वेजाइना दो चीज़ देख ही रहे थे भैया बहुत देर से, उतनी समय से हम इतना ही देख चुके हैं, है ना। सर्विक्स वेजाइना के बाद हमको कुछ अलग अलग चीज़ें देखने को मिली, क्लाइटोरिस और लेबियम माइनस और लेबियम मेजस, ठीक है। इस लेबियम माइनस और मेजस को लेबिया माइनोरा और लेबिया माइजोरा के नाम से भी जानते हैं। ये देखिए अब जूम इन हो गया है, है ना। अब आप कुछ चीज़ें, कुछ हद तक चीज़ें आप क्लियर कर पा रहे होंगे और समझ पा रहे होंगे, ठीक है। जो लेबिया माइजस जो होता है, मेजस जो होता है, वो किनारे का भाग होता है, ये भाग हमें दिखता है, ठीक है। ये एक्सटर्नल जेनेटाइला होता है, ये भाग हमें दिखता है, जिस भाग को बोलते हैं लेबियस मेजस। इसको एक भाग और नाम से जानते हैं जिसको बोलते हैं लेबिया मेजोरा, ठीक है। और इसको एक नाम से और जानते हैं लेबिया माइनोरा, ठीक है। तो लेबिया मेजोरा क्या होता है, लेबिया मेजस क्या होते हैं और लेबियम माइनस क्या होते हैं, समझ गए? बताइए। लेबियम माइनस जो होते हैं वो अंदर का कुछ भाग होता है, हल्का सा भाग, उसको बोलते हैं लेबियम माइनस, ठीक है। लेबियम मेजोरा माइनस के ऊपर एक भाग होता है जिसको बोलते हैं क्लाइटोरिस। क्या बोलते हैं? क्लाइटोरिस, जहां से ये दोनों शुरू होते हैं। ये एक्सटर्नल जेनेटाइल है, बाहरी दृश्य है ये, ठीक है। और यहाँ पर इस जगह पर हमें हाइमेन देखने को मिलता है, ठीक है, हाइमेन। क्लियर है? बताइए। इस इमेज ने हमारी कुछ हद तक चीज़ें क्लियर कर दी हैं। बस, तो आज की इस वीडियो में आप लोगों ने देख लिया, क्या देख लिया? नर जनन तंत्र के बारे में, मादा जनन तंत्र के बारे में। डिटेल लेक्चर, डिटेल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर जा कर के चेक कर सकते हैं। यदि आप टेंथ में हैं तब भी देखिए, ट्वेल्थ में है तब भी देखिए, और यदि आप बीए, बीएससी, ग्रेजुएशन, डॉक्टरेट कुछ भी कर रहे हैं तो आप देखिए भैया, जानकारी लीजिए, क्योंकि यदि आपके पास जानकारी है तो आपके पास सब कुछ है। यदि आपके पास जानकारी नहीं है तो आप जीवन में कुछ भी नहीं। यदि आप महान बनना चाहते हैं तो जीते जी आपको ये दुनिया महान नहीं बनाएगी, जब आप मर जाएंगे तब आप महान बन जाएंगे। इसलिए अपनी नॉलेज को इकट्ठा करते रहिए और आपके हिसाब से जो नॉलेज हो bioaman के पास शेयर करने के लिए आप उसे ज़रूर करिए, हम उस नॉलेज पर ज़रूर इम्प्लीमेंट करेंगे। तो आज के लिए अलविदा लेते हैं आपसे। आप स्वस्थ रहिए, अच्छे से मस्त रहिए, जहाँ भी रहिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Wish you all the best, thank you.